हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Vijay Niranjan, consultant psychiatrist Indore से, और आज हम लोग बात करने वाले हैं एंजाइटी स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर्स के बारे में। तो एंजाइटी स्पेक्ट्रम से मतलब ये है कि ये कुछ दो चार डिसऑर्डर्स हैं जिन्हें हम लोग एक कॉमन थीम के अंतर्गत जानेंगे, क्योंकि इनकी कॉमन थीम है एंजाइटी। तो एंजाइटी सबसे पहले क्या होता है हमको ये समझना पड़ेगा कि एंजाइटी एक नॉर्मल इमोशन है, तो हर बार एंजाइटी पैथोलॉजिकल हो जरूरी नहीं है। एंजाइटी हमारे सिस्टम में इसीलिए डाली गई है ताकि हमको एक अलार्म की तरह काम करे कि हाँ भाई कुछ चीजें गलत हो रही हैं तो उनको सुधार लो, कुछ अपना प्रयास कर लो, अपना आपको सेव कर लो। इस तरह से एंजाइटी हमारे सिस्टम में डाली गई है। पर अगर मान लीजिए एंजाइटी ऐसी स्थितियों में होने लग जाए जहाँ कोई एंजाइटी की बात नहीं थी, है ना, मतलब कि हमेशा एंजाइटी हो रही है या नॉर्मल सी कोई बात है वहाँ पर भी हम घबरा रहे हैं, तो वो पैथोलॉजिकल हो सकती है। या एंजाइटी इतनी ज्यादा हो रही है कि उसी के मारे कोई और काम नहीं किया जा सकता या इतना बहुत परेशानी अपन को फील हो रही है, तो भी एंजाइटी पैथोलॉजिकल हो सकती है। तो एंजाइटी जो है कॉग्निटिव भी होती है, मतलब कि मन में सोच चलेगी कि अब क्या होगा, कैसे होगा, कैसे निकलेंगे इस जगह से, मर तो नहीं जाएँगे, इस तरह की सोच विचार में भी एंजाइटी आती है। और एंजाइटी शरीर में भी फील होती है कि पसीने आने लग जाएँगे, धड़कन तेज हो जाएगी, सांस नहीं लेते बनेगी, चक्कर आएगा, झुंझुनी लगेगी, इस तरीके के फिजिकल टेंशन्स भी फील होते हैं। अब जब एंजाइटी, जैसा हमने समझा कि या तो इन परिस्थिति में हो रही है जहाँ नहीं होनी चाहिए, या इतनी तेज हो रही है जितनी नहीं होनी चाहिए, तो और जब वो डेली एक्टिविटीज को हमारे हैम्पर करने लगे, इसके चलते हमारी family, social, personal life affect होने लगे, तब एंजाइटी एक डिसऑर्डर बन सकता है। तो जो एंजाइटी डिसऑर्डर्स में एक जो पहला हम लोग जानेंगे वो है जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर। नाम से स्पष्ट है कि जनरलाइज्ड मतलब हर समय, और एंजाइटी डिसऑर्डर की तरह आ रही है। तो इसके कुछ हॉलमार्क फीचर्स होते हैं, जैसे कि एप्रीहेंशंस, मतलब कि हर समय व्यक्ति चिंतित है और हर बात को लेकर चिंतित है। जरूरी नहीं कि वो कोई बहुत बड़ी बात हो कि कोई किसी की कोई परीक्षा है या इंटरव्यू है या कुछ ऐसा, इस बात को लेकर चिंतित है, बल्कि मात्र वो इस बात को भी लेकर चिंतित है कि मेरे बच्चे स्कूल से नहीं आए, कहीं उनकी बस तो नहीं पलट गई, है ना, या पापा अभी तक लौटे नहीं है, कहीं बस ने कुछ कर तो नहीं दिया उनका, तो हम कैसे कहीं पर जाएँगे, है ना, कैसे काम करेंगे, अभी उनसे कैसे मिलेंगे, ऐसी छोटी-छोटी बातों को लेके भी चिंताएँ, एप्रीहेंशंस बने रहना, ये इसका एक हॉलमार्क फीचर है। दूसरा, मोटर टेंशन, कि जब जब ये चिंता मन में भी आएगी तो शरीर में भी उससे जुड़ी हुई फीचर्स आएँगे, खिंचान वगैरह फील होती रहेगी, भारीपन सा लगता रहेगा, और ऑटोनोमिक हाइपर एक्टिविटी मिलेगी। जो हमारा सिंथेटिक सिस्टम है वो हाइपर एक्टिवेट हो जाएगा, है ना, जिस लाइक हमारा जो फ्लाइट रिस्पॉन्स है वो एक्टिवेट हो जाएगा, तो पसीने आएँगे, धड़कन तेज हो जाएगी, सांस नहीं लेते बनेगी, ठंडा ठंडा सा लगेगा, गरम गरम सा लगेगा, पैरेस्थीसियास फील होंगे, झुंझुनी हो रही, चींटी सी काट रही है, सर भारी हल्का हो रहा है, इस तरीके की ऑटोनोमिक एक्टिविटी बनी रहती है। तो ये जब लगभग, है ना, अब ये कभी कभी सिचुएशनल देखिए किसी के साथ भी हो सकता है, किसी और फैक्टर से जुड़ा हुआ हो सकता है, किसी सिचुएशनल फैक्टर, कोई ऐसी परिस्थिति जीवन में चल रही है उसके चलते कभी कभार हो सकता है, किसी मेडिकल डिसऑर्डर में आपको ऐसी घबराहट फील हो सकती है। इसीलिए इसमें जो क्राइटेरिया है उसमें हम लोग छह महीने का लेके चलते हैं कि ये एक दो दिन की बात नहीं है, बल्कि कम से कम छह महीने से व्यक्ति लगातार हर छोटी छोटी बात पे चिंतित होता है, उसका शरीर में भी उसका रिफ्लेक्शन होता है, तब हम जाके जीएडी को डायग्नोसिस में कंसीडर करते हैं। नेक्स्ट जो एंजाइटी कंडीशन है वो है पैनिक डिसऑर्डर। तो जीएडी में हमने जाना था कि वहाँ एंजाइटी जनरलाइज थी, मतलब हर समय हर जगह थी। और पैनिक डिसऑर्डर में क्या होता है, एंजाइटी स्पॉन्टेनियसली आती है, मतलब आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि किन किन सिचुएशंस में ये पैनिक कर जाएगा। ये स्पॉन्टेनियसली कभी भी हो सकता है, आराम से घर में लेटे हैं बैठे हैं तभी भी हो सकता है, बाहर हैं तभी भी हो सकता है। और जैसे कि नाम इसको बताता है कि पैनिक हो जाता है, मतलब बहुत ज्यादा इंटेंस लेवल ऑफ एंजाइटी आती है। तो ये जो इंटेंस लेवल ऑफ एंजाइटी आती है, अगेन इसमें बहुत सारा फिजिकल सिम्टम्स फील होते हैं, और फिजिकल सिम्टम इसी तरह के फील होते हैं जैसे व्यक्ति को लगता है कि उसको किसी तरह का हार्ट अटैक आ रहा है, अस्थमा का अटैक आ रहा है, या कुछ स्ट्रोक पड़ रहा है क्या, क्योंकि बॉडी में बहुत सारी चीजें होने लग जाती हैं। अचानक से सीने में दर्द भी हो सकता है, सांस नहीं आएगी, घबराहट बेचैनी लगेगी, ठंडे पसीने आएँगे, पेट में तितली सी उड़ेगी, सर भारी लगेगा, खिंचान लगेगी। तो ये सब साथ में होता रहेगा और साथ में व्यक्ति को मन में क्या फीलिंग आएगी कि अभी या तो मर जाएँगे ऐसी सिचुएशन में एंजाइटी के मारे, और नहीं तो कुछ पागल हो जाएँगे, नहीं तो कुछ तो बहुत ही बुरा होने वाला है। तो अधिकतर व्यक्ति क्या फील करते हैं ऐसे में कि चलो भाई अभी तुरंत तो इमरजेंसी में लेके चलो इनको, वहाँ जाते हैं, अक्सर देखते हैं ईसीजी नॉर्मल आया है, एसपीओ2 नॉर्मल चल रहा है, किसी तरह का कोई फिजिकल पैरामीटर गड़बड़ नहीं है, तो डायग्नोसिस फिर समझ में आती है कि संभवतः व्यक्ति को पैनिक अटैक हुआ है। मतलब कि जिसमें लग तो रहा था कि कोई हार्ट अटैक या ब्रेन अटैक है, लेकिन वो सिम्टम्स जो हैं किसी ऑर्गेनिसिटी से नहीं जुड़े हुए थे, बल्कि साइकोलॉजिकल रिस्क फैक्टर से जुड़े हुए थे, और उसके चलते व्यक्ति को ऐसा लगा और वो एक आधे एक घंटे में थोड़ा सा ठीक भी अपने आप हो गया या विद ट्रीटमेंट ठीक हो गया। तो ये होता है पैनिक अटैक, जो कि कभी भी आ सकता है और बहुत इंटेंस लेवल ऑफ एंजाइटी से अकंपनी होता है। और धीरे जब व्यक्ति को ये होता है तो एक एंटिसिपेटरी एंजाइटी बनने लगती है, मतलब व्यक्ति इसमें जरूर घबरा रहता कि मेरे को कहीं अगला अटैक तो नहीं पड़ जाएगा, तो इसके चलते वो सिचुएशंस को अवॉइड भी करने लग जाता है। तो हर समय उसको लगे कि भाई कहीं मैं ऐसी जगह जाऊँ और जहाँ तबीयत बिगड़ जाए तो कैसे होगा, तो ये पैनिक अटैक आगे पैनिक डिसऑर्डर बन जाते हैं। इसके साथ में जो है इसको हम लोग अगर क्लिनिकली डायग्नोसिस का क्राइटेरिया समझे तो ये मानते हैं कि इक्का दुक्का पैनिक अटैक को पैनिक अटैक बोलेंगे, बट अगर वो एक महीने से सबसे ज्यादा सिम्टम चल गए हैं और बार बार हो रहे हैं और किसी मेडिकल डिसऑर्डर से उसको हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते तो वो पैनिक डिसऑर्डर की श्रेणी में आ जाएगा।
थर्ड कंडीशन जो इसमें है वो है सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर। तो जैसा नाम से स्पष्ट है कि एंजाइटी किस कॉन्टेक्स्ट में होगी, सोशल कॉन्टेक्स्ट में। जीएडी हमने समझा था जनरल एंजाइटी हर समय होगी, पैनिक समझा था प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, कभी भी हो जाएगी। बट ये जो सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर है, यहाँ एंजाइटी सोशल कॉन्टेक्स्ट में होगी कि व्यक्ति को किसी भी सोशल सेटिंग में जाना है। अब वो एक बड़ी सोशल सेटिंग भी हो सकती है कि कोई शादी ब्याह पार्टी, सोशल सेटिंग भी हो सकती है जैसे कोई भी क्लास या वर्क प्लेस का एनवायरनमेंट, कि व्यक्ति को लगता है कि यहाँ पर लोग मुझे नेगेटिवली जज करेंगे, मेरे कैसे मैं कपड़े पहने हूँ, कैसे मैं बातचीत कर रहा हूँ, या मेरे को कुछ बोलने को कह देंगे तो कैसे मेरे से बोलते बनेगा, इस सबको लेके व्यक्ति घबराया रहता है और धीरे-धीरे इन सिचुएशंस को अवॉइड भी करने लग जाता है कि भाई इससे अच्छा बेहतर है कि ऐसी जगह जाओ ही मत, या अगर गए हो तो पीछे बैठे रहो, बिल्कुल इंटरेक्ट मत करो क्योंकि हमसे तो हो ही नहीं पाएगा। तो जब कभी ऐसा इस सिचुएशन में व्यक्ति फंसी जाता है तो फिर उसको शारीरिक सिम्टम्स वही जैसे पैनिक जैसी सिचुएशन इस सिचुएशन में साथ में आ सकती है, या फिर हाथ का कंपन होना, पेट में गड़बड़ लगना, फ्लशिंग वगैरह फील होना, इस तरीके के सिम्टम्स फिजिकली भी आ सकते हैं। जनरली ये एडोलेसेंस में बहुत कॉमन होता है, लेकिन हम देखते हैं कि ये किसी भी एज ग्रुप में स्टार्ट हो सकता है। इसको डिसऑर्डर ही कई बार समझ नहीं आता, लोगों को लगता है जस्ट ये नॉर्मल शाइनेस है, है ना, एक, अ, उसके साथ में एक्सपोजर के साथ में ठीक हो जाएगा, बट किन्हीं किन्हीं केसेस में ये डिसऑर्डर होता है, इसको प्रॉपर ट्रीटमेंट की आवश्यकता होती है। तो जो ट्रीटमेंट है उसमें दोनों तरह से ट्रीटमेंट किया जा सकता है, साइकोथेरेपीज के साथ में या फार्माकोथेरेपी या दोनों के साथ में कॉम्बिनेशन में अक्सर। तो जो साइकोथेरेपीज हैं और जो फार्माकोथेरेपीज हैं, एक ओवरव्यू मैं आपको उसका बताता हूं कि जो फार्माकोथेरेपीज हैं उस पर अक्सर जो चलते हैं वो एंटी डिप्रेसेंट्स ही चलते हैं, लेकिन थोड़े से लोअर साइड ऑफ डोजेस में देते हैं because ताकि दवाई से ही कोई एंजाइटी प्रेसिपिटेट ना हो जाए। तो जनरली हम लोग जो एंटी डिप्रेसेंट है यहाँ थोड़ा सा लोअर डोज से शुरू करते हैं। इसके अलावा कॉमनली एंटी डिप्रेसेंट को देखिए काम करना शुरू करने में भी थोड़ा वक्त लग जाता है और एंजाइटी का पेशेंट चाहता है कि नतीजा जल्दी भी मिले, तो एंटी डिप्रेसेंट का असर आने में लगभग दो हफ्ते लग जाएंगे। तो जल्दी नतीजा लाने के लिए और इमीडिएट रिलीफ के लिए हम लोग साथ में कई बार एसोसिएटेड मेडिसिन देते हैं, जैसे कि बेंजोडाइजेपिन, अल्प्राजोलाम जो है, क्लोनाजेपाम वगैरह है, लोराजेपाम, इटिजोलाम वगैरह लोअर डोजेस में हम लोग उनको डिवाइडेड डोज करके देते हैं और वक्त के साथ में टेपर डाउन भी करते हैं ताकि उस पर डिपेंडेंसी ना क्रिएट हो। तो it's like एक दो से तीन हफ्ते का कोर्स देके उनको हटाने का प्रयास भी करते हैं। साइड बाय साइड साथ में और क्या दे सकते हैं, कुछ बीटा ब्लॉकर्स वगैरह, जैसे सिम्पैथेटिक ओवर एक्टिविटी यहाँ पर बढ़ी हुई थी तो बीटा ब्लॉकर जैसे कि प्रोपेनॉल वगैरह, जो टेकीकार्डिया वगैरह हो रहा है, ट्रेमर्स आ रहे हैं, उस सिचुएशन को डाउन करने में मदद करता है। तो ये इसकी कॉमन जो है फार्माकोथेरेपी होती है। इसके अलावा जो साइकोथेरेपी है उसमें सीबीटी, जो कि जैसे डिप्रेशन में भी सीबीटी डिलीवर्ड होती है। एंजाइटी डिसऑर्डर्स में भी सीबीटी का अच्छा एविडेंस है कि यहाँ भी जो एंजाइटी में वो हाइटेंड उनके मन में कुछ डर बैठ जाता है, जहाँ वो सिचुएशंस को कैटेस्ट्रोफाइज कर देते हैं, बड़ा करके देखने लगते हैं, सिलेक्टिवली नेगेटिव चीजें देखने लगते हैं, उसको चैलेंज करके थॉट को बदलना सिखाते हैं। और दूसरा इसका पार्ट होता है एक्सपोजर थेरेपी, कि धीरे धीरे ग्रेडेड एक्सपोजर, जैसे किसी सिचुएशन से अगर उनको डर बैठा हुआ है तो जस्ट पहले उसके बारे में बात करेंगे, फिर उसके बारे में कोई ग्राफिक्स दिखाएंगे, फिर उसके बारे में उनको मॉडलिंग करके साथ में ले जाके करेंगे और फिर उन सिचुएशंस को इंडिपेंडेंटली हैंडल करना सिखाएंगे। तो इस तरीके का जो ग्रेडेड एक्सपोजर होता है उससे वो डर धीरे धीरे खत्म होता है और इसका ट्रीटमेंट होता है। तो एंजाइटी डिसऑर्डर्स अगेन सोसाइटी में बहुत कॉमन है। अलग अलग तरह के कुछ कॉमन एंजाइटी डिसऑर्डर्स हमने जाने, generalise anxiety disorders, panic disorders और सोशल एंजाइटी डिसऑर्डर्स। ट्रीटमेंट में साइकोलॉजिकल एंड फार्माकोलॉजिकल दोनों तरह से ट्रीटमेंट सजेस्टेबल है और ये ट्रीट हो जाते हैं, ये जनता को बताना जरूरी है इनसे, क्योंकि नहीं तो व्यक्ति परेशान बहुत होता है, है ना, जॉब को अवॉइड करना, स्कूल अवॉइड करना, काफी दिक्कतें इसमें सामने आती हैं अगर ये अनट्रीटेड रहते हैं। सो प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए गाइडेंस देना आवश्यक है। Thank you.